Welcome to my YouTube channel world literature. आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है the wild duck by Henrik Ibsen. Henrik Ibsen का ये play है जिसको आज हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। henrik ibsen जिनको जो है वो फादर ऑफ realism कहा जाता है, जो कि रियलिस्टिक literature लिखते हैं, नॉवेल्स, प्लेज, मोस्टली इनके जो थीम्स होते हैं वो realism पर जो है वो बेस्ड करते हैं। एंड ट्रेजिकॉमेडी भी इन्होंने लिखी है। तो आज का जो play है ये एक ट्रेजिकॉमेडी भी है, ये एक रियलिस्टिक play भी है, इसको हम सिंबलिज्म से भी रिलेट कर सकते हैं। तो इसको डिफरेंट जॉनर्स में जो है वो हम कैटेगराइज कर सकते हैं इस play को। फर्स्ट ऑफ ऑल अपने राइटर को डिस्कस करते हैं। henrik ibsen की बर्थ हुई थी 20 मार्च 1828 में। इनकी डेथ हुई थी 23 मई 1906 में। नॉर्वेजियन प्ले राइट थे एंड थिएटर डायरेक्टर थे। play का अगर इंट्रोडक्शन डिस्कस करें, the wild duck जिसका जो ओरिजिनल टाइटल है वो नॉर्वेजियन लैंग्वेज में है, जो कि स्क्रीन पर जो है वो दिया गया है। एंड इस play को जो है वो 1884 में जो है वो पब्लिश करवाया गया था। Norwegian playwright henrik ibsen ने इसको जो है वो लिखा था। play के कैरेक्टर्स को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट जो हमारा मेन कैरेक्टर है, जो प्रोटैगनिस्ट है इस play का, वो है ग्रेगर्स वेरल। ग्रेगर्स जो है वो प्रोटैगनिस्ट है इस play का। ये एक यंग मैन है जो कि एग्जाइल के बाद अपने घर पे वापस आता है। ऑलमोस्ट ये 15 इयर्स के बाद जो है वो अपने होम वापस आता है एंड उसके लिए जो है वो पार्टी जो है वो अरेंज की जाती है। एंड ये एक आइडियलिस्टिक पर्सन है और जो ट्रुथ को एक्सपोज करना चाहता है, लेकिन ये नहीं जानता कि अगर कुछ ट्रुथ जो हैं वो हिडन ही रहने चाहिए, कुछ सीक्रेट्स जो है वो सीक्रेट्स रहें तो हमारी जो लाइफ है वो ईजी रहती है, क्योंकि कुछ सीक्रेट्स जो हैं वो हमारी लाइफ की हैप्पीनेस को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, फैमिलीज़ को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। बट ये जो करेक्टर है वो उन सीक्रेट्स को रिवील करना चाहता है एंड उन सीक्रेट्स को हिडन रखने पर कोई जो है वो फोकस नहीं करता है। नेक्स्ट करेक्टर है हालमर एकडाल, जो कि अपनी फैमिली का ऑनर भी है और ये अपनी फेलर्स के साथ और अपने इल्यूजन्स के साथ जो है वो फाइट कर रहा है पूरे play में। एंड ये एक वीक पर्सन है और इनडिसिसिव भी है, जिसको ये नहीं पता है कि मुझे जो है वो अपनी लाइफ के लिए क्या डिसीजन लेना है एंड क्या डिसीजन नहीं लेना है। एंड इसकी जो पर्सनैलिटी है, इसकी जो साइकी है, वो लॉयल्टी एंड ट्रुथ के दरमियान जो है वो एक फाइट में होती है, वॉर में होती है। हालमर एकडाल जो कि ऑपोजिट है हमारे फर्स्ट करेक्टर की फैमिली के, ग्रेगर की। ग्रेगर की एक फैमिली है एंड हालमर एकडाल की फैमिली है। ये दो फैमिलीज़ हैं जो कि इस play में हमें नज़र आएंगी। नेक्स्ट करेक्टर है जीना एकडाल, जो कि हालमर की वाइफ है और इसके बहुत सारे जो पास्ट के सीक्रेट्स है ये हिडन रखती है अपने हस्बैंड हालमर से, जो कि बाद में जब पता चलता है तो बहुत सारी डिफ़िकल्टीज इनको जो है वो फेस करना पड़ती हैं अपनी लाइफ में।
नेक्स्ट करेक्टर है हेडविग। हेडविग जीना एंड हेलमर की जो है वो डॉटर है और ये इनोसेंट है एंड इसकी जो आईज़ हैं वो उनकी जो ब्राइटनेस है वो डे बाय डे जो है वो स्लो हो रही थी, इवन कि ये ब्लाइंडनेस की तरफ जो है वो जा रही थी। ओल्ड एक्डल है जो कि हेलमर के फादर इन लॉ हैं और ये फैमिली के साथ रहती हैं एंड ये इनको जो फैमिली है वो सपोर्ट करती है। नेक्स्ट करेक्टर है वेरल का करेक्टर जो कि ग्रेगर के फादर हैं, एक वेल्दी इंडस्ट्रियलिस्ट है और एक इन्फ्लुएंशियल मैन है, लेकिन इसका जो शेडी पास्ट है इसने जो है वो एकदल फैमिली को जो है वो डिस्ट्रॉय किया था। उनके लिए ये शेम का रीज़न बना था वेरल। इसी वजह से जो है वो इसका सन ग्रेगर जो है वो पास्ट के सीक्रेट्स को रिवील करना चाहता है play में। play एक पार्टी से स्टार्ट होता है। घर पर जो है वो हैकन वर्ल्ड जो कि फादर हैं ग्रेगर के, उन्होंने एक पार्टी को जो है वो अरेंज किया है, जो कि एक रिच मर्चेंट हैं, मैन ऑफ इंडस्ट्री हैं। वो अपने सन की वापसी पर एक सेलिब्रेशन रखते हैं, एक पार्टी जो है वो अरेंज रखते हैं और बहुत सारे गेस्ट को जो है वो इनवाइट करते हैं। ग्रेगर जो कि पंद्रह साल बाद जो है वो अपने घर वापस आ रहा होता है इस वजह से। अब ग्रेगर की जो है ना वहाँ पे पार्टी में मीटिंग होती है हेलमर एकदल से। हेलमर एकडल जो है वो ग्रेगर का क्लासमेट था और इसको पता चलता है ग्रेगर को कि हेलमर ने जो है वो शादी कर ली है जीना से एंड जो जीना है वो ग्रेगर के घर पे जो है वो मेड थी एंड गीना का जो है वो बहुत ही वर्स्ट पास्ट भी है या फिर उसके पास्ट में कुछ सीक्रेट्स हैं जो कि किसी को नहीं पता है। ग्रेगर उनको जो है वो आगे जाके कहानी में रिवील करेगा। अब जो हैकन है इसकी वजह से हेलमर एंड जीना की शादी तो हो जाती है, लेकिन हेलमर की जो फैमिली है उसको डिस्ट्रॉय करने में, उनका करियर डिस्ट्रॉय करने में, उनकी रेपुटेशन डिस्ट्रॉय करने में जिस पर्सन का हैंड था वो हैकन ही था, ग्रेगर का फादर ही था। एंड इसी चीज़ को जो है वो ग्रेगर कॉम्पेंसेट करना चाहता था और वो हेलमर की हेल्प करना चाहता था कि मैं उसको सीक्रेट्स बताऊं पास्ट के, ताकि हेलमर जो है वो उस इल्यूजन से बाहर निकल आए और उसको ट्रुथ पता चल सके कि पास्ट में जो है वो क्या हुआ था। अब ये हेलमर को जो है वो जॉब भी मिली होती है ग्रेगर के फादर की ही वजह से, एक फोटोग्राफर की जो है ये जॉब कर रहा होता है हेलमर। एंड हेलमर के जो फादर ओल्ड एक्डल हैं वो भी एक जॉब कर रहे होते हैं जो कि कॉपीइस्ट की जॉब है। ग्रेगर जब 15 इयर्स के बाद अपने घर पर फाइनली वापस आता है तो इसको रियलिटी पता चलना स्टार्ट होती है। ग्रेगर को पता चलता है कि इसकी मदर जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, उनको पता था कि ग्रेगर के फादर और जीना का आपस में जो है वो अफेयर था। एंड ग्रेगर जो है वो जब ये सुनता है तो इसको बहुत ज़्यादा जो है वो गुस्सा आता है और वो उसी टाइम पे चाहता है कि मैं हेलमर को जाके जो है ना वो ट्रुथ बता दूं और ये जो सारी रियलिटीज़ हैं वो मैं बता दूं। और वो डिसाइड भी कर लेता है कि मैं जाऊंगा उसके घर पर एंड उसको सारी रियलिटीज़ जो है ना वो बताऊँ। रिमेनिंग जो play है वो हेलमर के अपार्टमेंट पे जो है वो परफॉर्म होता है। हेलमर एंड जीना जो है वो बहुत ही अपनी हैप्पीली मैरिड लाइफ है जो वो गुजार रहे होते हैं। हेलमर के फादर जो हैं वो हैकन के यहाँ जो है वो जॉब करते हैं, वहाँ पे कॉपिंग की उनको जॉब मिली हुई है।
अब अपार्टमेंट में हेल्मर ने एक स्टूडियो बनाया हुआ है जहाँ पर जो है वो अपनी फ़ोटोग्राफी करता है, पेंटिंग्स वगैरह जो है करता है। हेल्मर की वाइफ जो है वो घर को भी देखती है एंड जो उसके बिजनेस के जितने भी अफेयर्स हैं उनको भी जो है वो हैंडल करती है। ये अपनी डॉटर फोर्टीन ईयर्स की जो है हेडविग उसकी भी बहुत ज़्यादा केयर करते हैं। ग्रेगर जो है वो पार्टी के बाद जो है वो इनके घर पर आता है इनके साथ रहने, और यहाँ पर आके इसको पता चलता है कि एक सिर्फ जीना का ही ट्रुथ नहीं है, यहाँ पर इस अपार्टमेंट के और बहुत सारे सीक्रेट्स हैं जो कि आगे रिवील होने वाले हैं। जीना और हेल्मर के अपार्टमेंट में एक सेपरेट रूम भी होता है जिसको जो है वो ग्रेगर रेंट पे ले लेता है और यहाँ पे जो है वो रहना स्टार्ट कर देता है। अब इनके साथ ग्रेगर जो है वो हेल्मर से जब डिस्कशन करता है तो उसको पता चलता है कि हेडविग जो है उसकी आई साइट जो है वो वीक हो रही है और वो ब्लाइंडनेस की तरफ जा रही है। मीन्स कि उसकी आई साइट जो है वो बहुत ही डेंजरस लेवल तक जो है वीक हो चुकी है। इस वजह से जो है वो, वो स्कूल भी अटेंड नहीं कर रही है। एंड ग्रेगर को ये भी पता चलता है कि हेडविग की जो है ना वो कोई अच्छे से अपब्रिंगिंग भी नहीं कर रहा है। अगर उसको स्कूल में नहीं भेजा जा रहा तो उसकी जो अपार्टमेंट में है या घर में जो है वो कोई जो उसकी एजुकेशन के लिए कुछ भी जो है वो नहीं किया जा रहा है। ग्रेगर देन जो है फर्दर इनके अपार्टमेंट को विजिट करता है और उसको पता चलता है कि फैमिली ने यहाँ पे बर्ड्स एंड एनिमल्स वगैरह भी जो है वो रखे होते हुए हैं एंड इनकी जो है वो ये बहुत ज़्यादा केयर भी करते हैं। अब इन्होंने एक डक भी रखी हुई है जो कि वाउंडेड थी और हैकन के डॉग ने उसको वाउंड दिया था एंड एक्डल फैमिली ने इसको यहाँ पे अपने पास सेव किया और उसकी जो केयर की और अब जो है वो बहुत मुश्किल से यहाँ रह तो रही है बट उसकी भी जो आई साइट है वो दिन ब दिन जो है वो वीक होती जा रही है। उस ग्रेगर हेल्मर को जो है वो जीना का सीक्रेट बता देता है कि ग्रेगर के फादर और जीना का जो है वो पास्ट में अफेयर था। हेल्मर को जब ये बात पता चलती है तो वो बहुत डिसअपॉइंटेड होता है और बहुत ज़्यादा हर्ट होता है। वो जीना से इस बारे में क्वेश्चन करता है और वो पूछता है कि हेडविग क्या इसी की डॉटर है, लेकिन जीना के पास कोई भी जो है वो आंसर नहीं होता है। देन जो है वो हेल्मर डिसाइड करते हैं कि मैं जो है अपने फादर ओल्ड एक्डल को लेकर यहाँ से चला जाऊँगा और मैं यहाँ पे घर पे नहीं रहूँगा। लेकिन जीना उसको काफ़ी ज़्यादा मनाती है कि तुम जो है वो हमारे साथ रहो, तुम जो है वो उस स्टूडियो में रह लो कुछ दिन के लिए हमसे सेपरेट, लेकिन इसी घर में रहो। हेडविग जो है वो हेडविग जो है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है कि उसके फादर जो है वो उससे लव नहीं करते हैं। इसी तरह जो है वो दो और मेंबर्स जो हैं वो इस फैमिली को ज्वाइन कर लेते हैं, ओल्ड एक्डल की फैमिली को, Relling and Molvik. Relling and Molvik जो है ये दोनों ही ओल्ड फ्रेंड्स हैं इस ओल्ड एक्डल की फैमिली के। अब ये भी इनके साथ रहना स्टार्ट कर देते हैं एंड रेलिंग जो है वो हेल्मर की जो सिचुएशन देखता है एंड उसकी जो मेंटल कंडीशन देखता है तो वो उसको उसके बारे में ग्रेगर को बताता है। ग्रेगर कहता है कि इसका क्या सोल्यूशन हो सकता है कि हेल्मर जो है वो रिकवर कर जाए या फिर वो जितना हर्ट हुआ है इस ट्रॉमा से जो ट्रुथ उसको पता चला है। रेलिंग उसको वाइट लाई बताता है कि सिर्फ रियलिटी ही उसको जो है वो चेंज कर सकती है।
देन ग्रेगर जो है वो हेडविग की थोड़ी सी हेल्प करता है और कहता है कि तुम उस डक को जो है ना वो सेक्रीफाइस कर दो ताकि जो तुम्हारे फादर हेलमर हैं वो तुमसे लव करने लगे हैं और उनको प्रूफ मिल जाए कि तुम जो है वो उनसे लव करती हो। हेडविग ऐसे ही डिसाइड करती है कि नेक्स्ट मॉर्निंग जो है मैं उस डक को जो है वो सेक्रीफाइस कर दूंगी। नेक्स्ट मॉर्निंग जो है वो रूफ से जो है वो गन की आवाज़ आती है एंड सब लोग यही सोचते हैं कि जितने भी फैमिली मेम्बर्स होते हैं कि शायद डक को ही सेक्रीफाइस किया गया है, लेकिन ये सब लोग जब रूफ पे जाकर देखते हैं तो वहाँ पे हेडविग की जो है ना वो बॉडी पड़ी होती है जो कि डेड होती है। एंड यहाँ पे जो है वो ग्रेगर सिर्फ यही रिमार्क्स देता है कि इससे हेलमर की जो ग्रेटनेस है वो दोबारा से पैदा हो जाएगी या फिर दोबारा से वो अपनी लाइफ में जो है वो आ जाएगा हेडविग की डेथ के साथ ही। एंड यहाँ पे जो play है वो ख़त्म हो जाता है। इस play में realism को यूज़ जो है वो किया गया था। कुछ रियलिटीज़ होती हैं जो कि हमारी जो एक हैप्पी वर्ल्ड होती है या फिर हमारी बहुत ही ब्यूटीफुल वर्ल्ड होती है उसको जो है वो डिस्ट्रॉय कर देती है। सो, कुछ सीक्रेट्स जो हैं वो सीक्रेट्स ही रहने चाहिए। इस play का जो है वो मेन मैसेज यही था जो कि ग्रेगर ने जिसको अंडरस्टैंड नहीं किया और वो ट्रुथ को रिवील करने में हेडविग की डेथ हो गई, फैमिली की जो हैप्पी लाइफ थी वो डिस्ट्रॉय हो गई एंड ग्रेगर खुद जो है वो भी गिल्टी था इस सब सिचुएशन थे। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.